जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gyan RBL में। साथियों, आपको बता दें कि UPSSSC द्वारा जो van daroga bharti करवाई जा रही है, जिसमें आपको पता है कि टोटल 701 पद थे। कितने पद है दोस्तों? तो 701 पद हैं, ठीक है। अभी दोस्तों हाल ही में एक दो दिन पहले इसका पूरा सिलेबस जारी किया गया, जिसे देख करके बच्चे शॉक्ड थे। क्यों? क्योंकि दोस्तों इसमें ना हिंदी पूछी जा रही है, ना रीजनिंग पूछी जा रही है, ना ही मैथ पूछी जा रही और ना ही दोस्तों संपूर्ण जी के पूछा जा रहा। केवल और केवल दोस्तों वन से संबंधित ही चीज़ें इसमें आ रही हैं, ठीक है। इसका सिलेबस भी हमने कल परसों में दोस्तों आपको बना के बताया भी था, पूरा वीडियो उसका हमने बता दिया था, ठीक है। अब देखिए जिन बच्चों ने इसमें फॉर्म भरा था, ठीक है, लगभग दोस्तों 1,30,000 बच्चों ने इसमें फॉर्म डाला है। अब देखिए उनके दिमाग में कहीं ना कहीं ये आ रहा होगा, क्योंकि आपको पता है ये भर्ती पेट 2021 से थी, यानी जिसने जिसने पेट 2021 का आ, पेपर दिया था उन्होंने फॉर्म डाला था। अब कहीं ना कहीं बच्चों के अंदर ये आ रहा होगा कि हम तैयारी करें कि ना करें, क्योंकि समय बहुत बहुमूल्य है, ठीक है। तो इस वजह से तो मैं आपको बताऊंगा साथियों कितने क्वेश्चन आपके सही है, तो आप तैयारी स्टार्ट कर दें अपने आ, van daroga, क्योंकि दोस्तों बहुत ही अच्छी चीज़ है, क्योंकि इसमें ना मैथ है, ना रीजनिंग है, ना जीके है, ना हिंदी है दोस्तों। आ, कुछ सिलेक्टेड चैप्टर हैं लगभग 30 चैप्टर के आसपास, उनको अगर आप पढ़ लेते दोस्तों आप एक बहुत ही शानदार डबल स्टार वाली नौकरी लेकर के चले जाएंगे, ठीक है। तो किसको मौका मिलेगा, हर एक चीज़ पे मैं बात करूंगा। देखिए कुछ कितने कुल फॉर्म है दोस्तों, तो एक, एक लाख तीस हज़ार के तकरीबन दोस्तों फॉर्म पड़े हैं। कितने बच्चों को बुलाया जाएगा, हर एक चीज़ पे बात करेंगे। पहले मैं आपको दिखा दूं थोड़ा, देखिए थोड़ा सा कट ऑफ कम जाने की चीज़ें क्या हैं वो आपको पता है कि कम थोड़ी बहुत कट ऑफ कम जाने की चीज़ क्या है कि साथियों पहले चीज़ देखिए, इसकी हम वैकेंसी की बात करते हैं, 701 पो, आ, पोस्ट हैं। अब देखिए जो कम जाने की चीज़ क्या है, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों इसमें ऐसी आपसे बता दें कि चीज़ें मांगी गई थी, ठीक है। क्वालिफिकेशन देखिए यहाँ पे क्या क्वालिफिकेशन है कि बैचलर डिग्री आपका जो होना चाहिए दोस्तों वो मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बॉटनी या फिर जूलॉजी, है ना, फॉरेस्ट्री और जियोलॉजी या फिर एग्रीकल्चर, स्टैटिक्स, इन्वायरमेंटल साइंस, इनमें से दोस्तों कम से कम दो सब्जेक्ट होने चाहिए ना। तो आप हालांकि दोस्तों बीएससी वालों में मिल जाते हैं, ठीक, तो ये होना चाहिए। या फिर दोस्तों आपने इंजीनियरिंग से डिग्री की हो, या फिर दोस्तों है ना वेटरनरी से साइंस से किया हो, मतलब कि इन चीज़ों। तो दोस्तों इसमें आपको बहुत ही दोस्तों कम ही लोग मिलेंगे, ठीक है। तो यानी कि इसमें दोस्तों फॉर्म भरने के चांस कम थे, यानी कि जैसे आपने बीए किया है तो वो आप वहां से आपके सारी चीज़ें समाप्त हो जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों लगभग लगभग बीएससी वाले। और दूसरी चीज़ दोस्तों जो कम जाने की कट ऑफ होती है दोस्तों, क्योंकि देखिए इसमें एक चीज़ और है क्या कि आपकी रेस, यानी कि आप उसे पैदल चाल भी कह सकते हैं, जो कि बहुत ही कठिन है। क्या है दोस्तों, 25 किलोमीटर के है 4 घंटे में पुरुषों के लिए, और महिलाओं के लिए दोस्तों 4 घंटे में 14 किलोमीटर। ये चीज़ें थोड़ा सा इसको टफ बना देती हैं, ठीक है। तो ये कुछ कारण हैं जिनसे इनकी कट ऑफ कम जा सकती। अब कम का मतलब ये भी नहीं कि एकदम से कम चली जाएंगी, ठीक है। तो चलिए कुछ डाटा पे हम नज़र मारते हैं, उसके बाद आपको बताने वाले हैं। पहले दोस्तों इस सब्जेक्ट के हिसाब से देख लीजिएगा, क्योंकि ये सब्जेक्ट्स बहुत ही कम मिलते हैं। अगर मैं अपनी बात करूं तो मेरे भी दोस्तों इन सब्जेक्ट से मैंने बिल्कुल नहीं किया है, ठीक है, क्योंकि मैंने बीए किया है, तो आप समझ सकते हैं कि, ठीक है, बहुत से बच्चे ऐसे मिल जाएंगे जिनके दोस्तों पेट में ठीक ठाक नंबर, मगर दोस्तों उन्होंने बीए इन चीज़ों से नहीं किया होगा, ठीक है। चलिए तो थोड़ा सा आपको मैं डिटेल में समझाता हूँ। तो चलिए देखिए, अब पहली चीज़ क्या है आपको बता दें, इसमें वैकेंसी कितनी, जो आपकी जनरल कितनी है दो सौ अट्ठासी, ई डब्ल्यू एस के सत्तर है दोस्तों, ओबीसी के एक सौ तिरसठ हैं, एससी के दोस्तों एक सौ साठ है, ठीक है, और एसटी के बीस है, ठीक। तो ये आप वैकेंसी देख लीजिएगा, टोटल सात सौ एक पोस्ट हैं। अब देखिए मैं इस पे थोड़ा सा आपको बताने वाला हूँ दोस्तों, समझ के रहिएगा, समझिएगा थोड़ा सा अच्छे से। देखिए जो आपका ये भर्ती है इसमें टोटल पद कितने हैं, सात सौ एक। कुल फॉर्म लगभग दोस्तों एक लाख तीस हज़ार के आसपास पड़े हैं, फॉर्म से मतलब नहीं है। अब देखिए आपको बता दें इस परीक्षा में लगभग तीस गुना बच्चे बुलाए जाएंगे। क्यों बुलाए जाएंगे तो इसका मैं रीजन बता दूं भैया, इसमें आपके फिजिकल जो है थोड़ा टफ है, ठीक, पच्चीस किलोमीटर रेस है, इसलिए दोस्तों ये बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि कम बच्चे बुलाना, ठीक है, और ये ज़्यादा ज़्यादा बच्चे बुलाने की कोशिश भी करते हैं, जैसे आपने लेखपाल में भी देखा था ना। अगर दोस्तों तीस गुना बच्चे बुलाते हैं तो आप मान चलिए सात थ्री इक्कीस, लगभग दोस्तों इक्कीस हज़ार बच्चे एग्जाम में बैठने वाले हैं। कितने दोस्तों, इक्कीस हज़ार बच्चे एग्जाम में बैठने वाले हैं, जो कि इसमें दोस्तों पेपर देंगे, ठीक है। अब दोस्तों इक्कीस हज़ार बच्चों के लिए कट ऑफ क्या होगी, देखिए हमारा जो दोस्तों मानना है वो इतनी से कम, इत, मतलब इतने आपके हैं तो आप तैयारी अपना शुरू कर दें। देखिए कितना, तो देखिए थोड़ा सा मैं बताऊंगा, थोड़ा हो सकता है आपको ज़्यादा लगे, मगर दोस्तों वो सत्यता होगी, ठीक है। आप अगर कोई कम कहता तो दोस्तों उसमें बताइएगा, ठीक है, आप थोड़ा सा समझ के रहिएगा, ठीक है। कितने नंबर हैं आपके तो आप इस परीक्षा में बैठ पाएंगे, आपको मतलब कि परसेंटाइल के हिसाब से आपको इसमें कलेक्ट कर लिया जाए। देखिए इसमें आपको पता है कि UPSSSC पेट के जो पेपर हुए थे दो हज़ार इक्कीस, उसके हिसाब से आपको इसमें आ, लिया जाएगा। तो साथियों मेरे हिसाब से क्या है कि अगर साथियों आपके नंबर कितने, देखिए अंक की बात करेंगे, परसेंटाइल की नहीं, ठीक है, हम डायरेक्ट अंक की बात करेंगे, ठीक है। अगर दोस्तों आप एस सी या एस टी हैं, कितने एस सी या फिर दोस्तों एस टी हैं, ठीक है, एस सी या एस टी हैं, तो साथियों आपके अगर दोस्तों नंबर कितने बन रहे हैं आपके पेट में, अगर दोस्तों अड़सठ से प्लस हैं, कितने? अड़सठ प्लस हैं, यानी कि अगर आप एस सी एस टी साथियों अगर अड़सठ से ज़्यादा नंबर हैं, ठीक है, तभी आप इसमें अपने आप को मानिए कि आपको परीक्षा में बैठने का मौका मिल सकता है, अन्यथा दोस्तों बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर इससे कम है तो आप कोशिश भी मत करिएगा। मेरे हिसाब से दोस्तों जहां तक मेरा अनुमान है, ठीक है, एस सी एस टी के लिए दोस्तों अड़सठ प्लस, अड़सठ प्लस यानी अड़सठ से बिल्कुल कम नहीं चलेगा, अड़सठ से आपके प्लस ही होने चाहिए, ठीक है। हाँ चलिए, अब दोस्तों अगर मैं बात करूं आप you are category से, सामान्य कैटेगरी से हैं, या फिर दोस्तों ओबीसी से हैं, या फिर दोस्तों ईडब्ल्यूएस, इन तीनों का दोस्तों आपको बता दें जो आपका ये कट ऑफ हो सकता है आपके लिए दोस्तों साथियों वो सत्तर प्लस होगा, सत्तर प्लस, ठीक है, सत्तर प्लस यानी कि सत्तर से बहत्तर दोस्तों एक दो नंबर प्लस भी हो सकता है दोस्तों, ठीक है, समझिएगा। तो सत्तर प्लस है अगर आपके नंबर दोस्तों, अंक की बात कर रहे हैं, परसेंटाइल है कि यहाँ परसेंटाइल के हिसाब से बैठ जाए, ठीक है, तभी आप इसकी तैयारी शुरू कर दें। जैसा कि आपको पता है कि अभी दोस्तों इसका सिलेबस भी आया था और सिलेबस दोस्तों बहुत ज़्यादा आप नहीं कर सकते हैं, एकदम ऑथेंटिक है, ठीक है। आपको मार्केट में बुक मिल जाएगी दोस्तों, या फिर आप सब कहते हैं तो दोस्तों हम इसकी इसकी क्लास भी लेना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। आपको बहुत हद तक दोस्तों इसमें हम हेल्प दिला पाएंगे, ठीक है। सिलेबस में आपको अगर दिखाना चाहूँ साथियों, देखिए ये सिलेबस है आपका कि सौ क्वेश्चन होंगे, सौ अंक के, यानी प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का, और 120 यानी दो घंटे का आपको समय दिया जाएगा और एक बटे चार माइनस मार्किंग के साथ, ठीक है। ये आपके पाठ्यक्रम है, केवल और केवल दोस्तों इसी से क्वेश्चन आएंगे। ये देख सकते हैं दोस्तों, जैसे राष्ट्रीय वन नीति हो गई, जैसे राष्ट्रीय उद्यान, ये आप देख सकते हैं। ये आपका पूरा का पूरा सिलेबस है, यानी कि ये पूरे के पूरे तीस टॉपिक हैं, सॉरी छब्बीस टॉपिक हैं, देखिए छब्बीस ही टॉपिक हैं। तो ये आप देख सकते हैं, इनके हिसाब से आप बहुत ही अच्छे से दोस्तों तैयारी कर लें। इन चैप्टर को आप एक एक करके, अगर दोस्तों आपके इतने क्वेश्चन के आसपास बनते हैं तो आप बिल्कुल अच्छे दोस्तों तैयारी करनी अपने अभी से दोस्तों शुरुआत कर दें और इनके आप खुद से नोट्स बन, नोट्स बनाएं ना, खुद से दोस्तों नोट्स बनाएं। और अभी दोस्तों कुछ दिन बाद दोस्तों आपको क्या होगा, मार्केट में इनकी बुक भी अवेलेबल हो जाएगी, उस बुक को लेकर आइए, उसको दोस्तों सॉल्व करिए, ठीक है। और बहुत ही बेहतरीन से दोस्तों पढ़ने की कोशिश करिएगा। और ये चीज़ मान के चलिए दोस्तों, इसमें कंपटीशन आपका बहुत ही कम होगा, क्योंकि सबके लिए दोस्तों ये नया सिलेबस है। ऐसा नहीं कि भैया देखिए मेन चीज़ क्या होती है ना कि कोई बच्चा आगे आपसे कैसे निकलता है, उसने दोस्तों हिंदी पढ़ रखी होती बहुत अच्छी होगी, रीजनिंग बहुत अच्छी, रीजनिंग में बहुत अच्छा था, मैथ्स में बहुत अच्छा था, मगर दोस्तों ये चीज़ें ना सबके लिए नहीं होंगी, ठीक। कुछ चीज़ें हो सकता है सबके लिए बराबर, जैसे कि है ना टाइगर रिजर्व होगा, ये आप पढ़ते आए हो, मगर साथियों जो कुछ चीज़ें ना वो सबके लिए एकदम नहीं होंगी, तो आप दमखम लगा दीजिएगा। बिल्कुल भी दोस्तों कंपटीशन ज़्यादा नहीं होने वाला है, तो आप जैसा चाहेंगे दोस्तों वैसा कर सकते हैं और बहुत ही कम समय में आप इसको तैयार कर सकते हैं। चलिए दोस्तों थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आपके हिसाब से क्या लगता है कितनी कट ऑफ जा सकती है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।